સુપ્રીમ કોર્ટની પાંચ સભ્યોની બેન્ચ આજે અયોધ્યા મામલે ઐતિહાસિક ચુકાદો આપ્યો છે. બેન્ચના અધ્યક્ષ સીજેઆઈએ પિસ્તાલીસ મિનિટ સુધી ચુકાદો વાંચ્યો હતો અને કહ્યું હતું કે મંદિર નિર્માણ માટે ટ્રસ્ટ બનાવવામાં આવે અને તેની યોજના ત્રણ મહિનામાં તૈયાર કરવામાં આવશે. પીઠે કહ્યું કે મુસ્લિમ પક્ષને મસ્જિદ નિર્માણ માટે અયોધ્યામાં જ પાંચ એકર વૈકલ્પિક જમીન ફાળવવામાં આવશે. જે મામલે અયોધ્યાના મહારાજ આચાર્ય રામચંદ્ર દાસજીએ પોતાના મંતવ્યો રજૂ કર્યા છે. આચાર્ય રામચંદ્ર દાસજી જે અયોધ્યાથી આવ્યા છે, તો આપણે જાણીએ કે શું છે સુપ્રીમ કોર્ટનો ચુકાદો અને એમનું શી પ્રતિક્રિયા છે.
देखिए, राम जी जो हैं मर्यादा और शांति के प्रतीक हैं, सौहार्द के प्रतीक हैं। राम जी ने पूरे जीवन में सौहार्द रखा है। तो मैं अपने सभी मित्रों से कहूँगा, इस निर्णय से न किसी अन्य पक्ष को दुखी होने की आवश्यकता है, न किसी पक्ष को अत्यंत उत्साह की आवश्यकता है। सभी समाज में सौहार्द बना के चले। जैसे राम जी ने अपने पूरे जीवन में एक संदेश दिया, एक मैसेज दिया कि सौहार्द से हमें समाज में रहना है। तो मैं सभी मित्रों से, सभी दर्शकों से, सभी हिंदुओं और सभी मुस्लिम भाइयों से मैं आग्रह करूंगा कि हम इस निर्णय को अपने जीवन के किसी उसमें न लें, अपने सौहार्द से, समाज से सुप्रीम कोर्ट के इस निर्णय का हम सम्मान करें और कोई भी ऐसा उत्साहित काम न करें जिससे समाज में गलत मैसेज जाए। इसलिए मैं ये विशेष आग्रह सभी से करूंगा। देखिए, मैं आज बहुत बहुत बधाई देता हूं संपूर्ण हिंदू जनमानस को कि आज एक ऐतिहासिक फैसला हम सबके सामने आया है। जैसा कि आप सब जानते हैं, हम लोग तो उस मुकदमे से बहुत पुराने जुड़े रहे और चौरासी कोसी परिक्रमा में जेल भी काट के आए, हम सबके ऊपर भी कानून लगा था, सब जमानत पे बाहर आए थे। तो बहुत पहले से विश्व हिंदू परिषद के साथ संतों के नेतृत्व में उस आंदोलन को देखा है। तो उसमें क्या है कि जो लड़ाई थी हमारी, वैसे हम इलाहाबाद हाई कोर्ट से जीत चुके थे, लेकिन इलाहाबाद हाई कोर्ट ने अपने निर्णय में जो है उस स्थान को तीन विभागों में बांट दिया था। फिर उसी विभाग जमीन की लड़ाई से हम लोग सुप्रीम कोर्ट गए थे, माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने, और आज 40 दिनों की एक अच्छी सुनवाई के बाद उन्होंने आज निर्णय दिया है और निर्णय में उन्होंने स्पष्ट कर दिया कि कहीं भी मस्जिद का कोई साक्ष्य हमें नहीं मिला है। रामलला की जन्मभूमि के रूप में वह स्थान सिद्ध हो चुका है और उन्होंने वह पूरा स्थान रामलला विराजमान को दे दिया है। और उसमें भी विशेष करके उन्होंने सुन्नी वक्फ बोर्ड को पाँच एकड़ भूमि अयोध्या के आसपास कहीं देने को कहा है। हम पहले से कहते रहे कि वो अयोध्या छोड़कर, रामलला की जन्मभूमि को छोड़कर वो जहां चाहे वहां मस्जिद बनाएं, हम लोग भी सहयोग करेंगे, लेकिन उस बात को वो नहीं माने इतनी लड़ाई लड़ने के बाद। लेकिन हमारे यहाँ जैसा कहा गया कि यतो धर्मस्ततो जयः, जहाँ धर्म होता है वहाँ विजय होगी ही होगी, और हम लोग धर्म की लड़ाई लड़े, कोई भी हमने ऐसा कदम नहीं उठाया। हमारे ऊपर भले चाहे जितने आक्रमण हुए, मीर बाकी ने किया, बाबर ने किया, लाखों हिंदुओं को मारा, और स्पष्ट गोस्वामी जी ने लिखा कि बहु जवनन मुगलन हते तुलसी की निहाय। लाखों हिंदुओं को मारा, लेकिन फिर भी हम लोग उस धर्म की लड़ाई को लड़ते रहे। लेकिन आज एक सुखद परिणाम हम सबको मिला है और एक बहुत ही अच्छा निर्णय सुप्रीम कोर्ट ने दिया है कि वह सारी भूमि रामलला को दे दी है। अब वहाँ पर एक विशाल मंदिर में रामलला विराजमान होंगे और हम सबके जीवन का सौभाग्य कि जिस लड़ाई को देखते देखते हमारे कई पूर्वज चले गए, कई संत चले गए, जिस इच्छा को लेकर आज उन्हीं की तपस्या का फल है, उन्हीं के बलिदान का फल है कि आज हम सब रामलला को भव्य मंदिर में देख पाएंगे।
Thank you so much Divyang news channel से बात करने के लिए।
बहुत बहुत धन्यवाद।
અયોધ્યા કેસ ચુકાદા વિશે તમારું શું કહેવું છે?
हिंदुओं के आस्था और हिंदुस्तान के स्वाभिमान मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री रामचंद्र जी के जन्म स्थान पे आज विराजमान होने पर माननीय सुप्रीम कोर्ट को बहुत बहुत बधाई और सभी भारतवासियों को बहुत बहुत बधाई। उन्नीस सौ बानवे से लेकर के 2019 तक, वर्तमान तक अपने जन्म स्थान के लिए लड़ाई करने वाले स्वयं भगवान श्री रामलला विराजमान को आज उनका जन्म स्थान मिला है और यह पूरे भारत के लिए एक गर्व की बात है। आज पूरे विश्व को एक संदेश दिया जा रहा है कि धर्म से बड़ा कुछ नहीं है, यतो धर्मस्ततो जया।